लोगसबाद चुनाओं के मदे नगज़रे, बीजेपी ने जारी की अपनी दसव्य सूची, इस सूची में नौमी दवार है और कई ऐसे जो चेहरें हैं, जिनके टिकट कटे हैं और कई नए चेहरों को टिकट मिला है। सबसे पह से पहले बात करते हैं कि किसका किसका टिकट सूची में कटा है तो भल Llय से विरेन सिंग मस्थ हैं मौजूदा सांसत थे और चार बार के सांसत रहें उनका टिकट कट गया है उनकी जगा टिकट मिला है नीरश Shaker को नीरश Shaker पूर प्रदानमंत्री चंदशेखर के बेटे हैं और सपा में पहले थे सपा से भाश्पा में शामिल हुए थे और राज्यसाबा सांसत थे अब लोगसभा से बली आके उमीद्वार होंगे बीज़ेपी के टिकट पर दूसरा जो प्रमुक कटौती भी है वह है रीता बहुगणा जोशी की प्रयाग टिकट में नहीं मिला था तब उन्होंने बयानबाजी कि ती जिससे पार्टी आलाकमान नाकुष्टा और इस वज़ा से यह उमीद की जारी कि उनका टिकट काट दिया गया अब यह नजर जाती कि नीरे से पार्टी है कौन नीरे त्रिपार्टी बीजेपी के कद्दावर नेता उत्तर प्रदेश में रहे के स्री नात्र पार्टी के बेटे हैं के स्री नात्र पार्टी विधान सभा अध्यक्ष रह चुके हैं उत्तर प्रदेश शरकार में पूर मंत्री रह चुके हैं और कई एहम पदों पर रह चुके वरिश भाश्वा नेताओं में से एक ते क स्रीनात्रपाटी उनके बेटे हैं नीड़त्रपाटी यह ब्रामण बाहुली छेतर हैं लिहाजा इस ब्रामण चेरे को टिकट लेना देना और कद्दावर नेता के बेटे को टिकट देना बीजेपी अपने इस वोट बैंक को साधनी की कोशिच में जुटी है तीसरा जो एहम अब हम मैंपूरी में जैवीर ठाकुर की बात करें तो यह भी कददावर नेता रहे हैं और हमेशा से जो मुलायम सिंग का परिवार रहा है उसके ये विरोध में खड़े हुए हैं और इनको यहाँ पर टिकट दिया गया विनोज सोनकर कौशांबी से विनोज सोनकर लगातार तीसरी बार इनको टिकट मिलेगा और अब पार्टी इनका जो इस्सेमाल कर रही थी वह संगठनात्म कारियों में कर रही थी लहाजा विनोज सोनकर को भी टिकट मिलना बहुत जरूरी है और फूलपुर से प्रवीन पटेल प्रवीन पटेल भी यह एक मौज बीजेपी का महतवपूर्ण चहरा है इनको टिकट मिला उत्तरप्रदेश शरकार के संगठन में इनकी महतवपूर् पीट किया गया है और इसके अलावा गाजीपुर से पारस नात्राय जो कि वहां के स्थानी कारे करता है उनको टिकट दिया गया है तो कुल मिलाकर इस दसवी सूची में उमीद्वार तो है नौ लेकिन कई फेर बदल किये गया है कुछ पुराने चेहरों को मुका दिया जा मुका दो है कैसनी करता हुआ है